सुप्रभात। मैं सरिता श्रीवास्तव, महात्मा गांधी शिक्षण संस्थान की Hindi की शिक्षिका। बच्चों, आज चौदह सितंबर है। आज हमारा Hindi दिवस है। Hindi भाषा को आगे बढ़ाने के लिए, Hindi भाषा को बल देने के लिए प्रतिवर्ष हम लोग चौदह सितंबर को Hindi दिवस के रूप में मनाते हैं। अब आपके मन में एक प्रश्न होगा कि चौदह सितंबर को ही हम क्यों Hindi दिवस मनाते हैं? तो बच्चों, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को Hindi भाषा को हमारे संविधान में स्थान दिया गया था, राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया था। इसीलिए हम सभी Hindi भाषा को Hindi दिवस के रूप में चौदह सितंबर को Hindi दिवस के रूप में मनाते हैं। तो बच्चों, हमें Hindi पर अत्यधिक जोर देना चाहिए, Hindi को अपनाना चाहिए, Hindi हमारी पहचान है। अब हम आपके पाठ पर आते हैं। बच्चों, अब आपके सामने परीक्षाएं आने वाली हैं। उन परीक्षाओं की तैयारी करने के लिए अब पाठों का पुनरावृत्ति जरूरी है। तो अब तक जो पाठ पढ़े हैं हम लोग, हम उन्हें फिर से पुनरावृत्ति के रूप में, पाठ को दोहराने के रूप में उसे एक एक करके पढ़ेंगे। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको पाठ एक पढ़ाने जा रही हूँ। तो बच्चों, ये पाठ एक में आपका एक सुंदर सा कविता है। आज हम उस कविता पाठ को पढ़ेंगे, उसके अर्थ को समझेंगे। सूरज की जब किरणें आती, बगिया में कलियां खिल जाती, मिट जाता घनघोर अंधेरा, हो जाता सब जगह सवेरा। बच्चों, इन चार पंक्तियों का मतलब है कि सूरज की किरणें जब आती हैं तो बाग बगीचों में सारी कलियां खिल जाती हैं, अंधकार दूर हो जाता है और सभी जगह पर सवेरा हो जाता है। सूरज की जब किरणें आती, आंखें सबकी खुल जाती, आलस सबका हट जाता, बच्चा बच्चा जग जाता। बच्चों, इन चार पंक्तियों के माध्यम से कवि कहता है कि सूरज की किरणें जब आती हैं तो सभी की आंखें खुल जाती हैं, आलस को त्याग कर बच्चा बच्चा जग जाता है, उठ जाता है। सूरज की किरणें जब आती, अपने संग संदेशा लाती, नई रोशनी तुम अपना लो, जीवन में प्रकाश फैला लो। इन चार पंक्तियों में कवि कहता है कि सूरज की किरणें जब आती हैं तो वह अपने साथ एक संदेशा लेकर आती हैं <coughs> कि हमें अपने जीवन में प्रकाश फैला फैलाना चाहिए। जैसे सूरज अपना प्रकाश फैलाकर पूरी धरती में उजाला फैलाता है, प्रकाश देकर सारी धरती में उजाला फैलाता है। उसी तरह से हमें अपने जीवन में भी प्रकाश फैलाना चाहिए। बच्चों, आगे की चार पंक्ति है, सूरज की जब किरणें आती, बढ़े चलो का पाठ पढ़ाती, कहती सबको गले लगाओ, प्रेम भाव की सरगम गाओ। जब Suraj Ki Kirne आती है तो हमें क्या पाठ पढ़ाती है बच्चों? हमें पाठ पढ़ाती है कि हमें हमेशा आगे बढ़ते चलना चाहिए और सभी को मिलजुल कर रहना चाहिए, एक दूसरे को गले लगाकर प्रेम भाव से, प्रेम भाव के सरगम, प्रेम भाव के गीत गाने चाहिए। तो बच्चों, आज हम पाठ को पढ़े हैं, उसका अर्थ समझे हैं। अगले वीडियो में हम इसके प्रश्न उत्तर को देखेंगे। धन्यवाद।